Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। डेली प्रैक्टिस टेस्ट के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो धमाकेदार तरीके से प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। E-Notes और E-बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती। सो, हम क्या कर रहे हैं, हमने चैप्टर ओवरव्यू देखा था हमारे Chapter 2 का, आज हम देखेंगे इसका इंट्रोडक्शन। चैप्टर क्या है हमारा, ग्लोब। ग्लोब से रिलेटेड देखा है ना, ब्लू ब्लू से ऐसे बॉल ऐसे हम जो है एक्सिस पे ऐसे राउंड एंड राउंड घुमाते हैं, वो क्या है हमारा ग्लोब है, जिसमें हमें दिखेंगे latitudes and longitudes के बारे में हम जानेंगे। जैसे दिख रहा है ना आपको ये ग्लोब, इसमें इक्वेटर है, लॉन्गिट्यूड है, latitude है। अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, वही पढ़ने के लिए चैप्टर है, तो अच्छे से समझेंगे। स्टार्ट करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ्रेंड्स को जो है शेयर कर देना है ताकि वो भी आके सेशन को ज्वाइन करें। और आपको क्या करना है, कमेंट करके बता देना है आप रेडी, साथ में लाइक जरूर कर देना है। इससे क्या होगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा फटाफट से स्टार्ट करने का। चलिए स्टार्ट करते हैं। Okay. In the previous chapter, we have read, read that our planet Earth is not a sphere. हमने previous chapter, जो हमारा first chapter है, उसमें क्या समझा था कि भाई जो हमारा planet है ना वो sphere नहीं है, कैसा है, flatten है। मतलब अगर आप ये सोच रहे हैं कि पूरा मतलब एक spherical shape का है, हम देखते हैं ना हमें कैसा दिखता है, पूरा ऐसे राउंड हम सोचते हैं, बढ़िया स्फेयर जैसा शेप है, नहीं ऐसा नहीं है। कैसा है, it is slightly flatten at the north and the south poles. कैसा है, नॉर्थ और साउथ पोल से थोड़ा सा फ्लैटन है। कैसा है, जैसे ये ना, ये अभी हमने बना लिया, चलो इसी को ले लो। यहाँ से जैसे नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल, इसको रेड से करते हैं। ये तो हमारा ग्लोब है, ग्लोब मैं आपको ऐसे ही समझा रही हूँ ताकि आपको याद आ जाए। जैसे यहाँ से नॉर्थ पोल मिल जाएगा, ये हमें साउथ पोल मिल जाएगा। अभी ये सब सोचो कि ये नहीं है कुछ भी, बस ये आपका अर्थ है। ये नॉर्थ पोल था, ये साउथ पोल था। अब यहाँ से अर्थ कैसा था, कैसा बताया है, अर्थ फ्लैटन है, ऐसे राउंड नहीं है। इस शेप को हमने क्या नाम दिया था, इसको कुछ बोला था ना हमने, जियोइड कुछ बोला था इसको, जियोइड है, याद आया कुछ? हम इसको क्या बोलते हैं, जियोइड शेप बोलते हैं। तो क्या है, अर्थ हमारा स्फेयर नहीं है, स्लाइटली फ्लैटन है नॉर्थ एंड साउथ पोल से, and bulge in the middle. और मिडल में कैसा है, बल्ज है, मतलब थोड़ा सा भारी हैवी सा, जैसे दिख रहा है आपको बल्ज है, मतलब ऐसा सा है, ऊपर से ऐसे दबा हुआ है, नीचे से भी दबा हुआ है, फ्लैटन है और बीच में से थोड़ा बल्ज भारी है, ठीक है, मतलब भारी से ऐसे दिखता है। Globe is a true model miniature form of the earth. Globe क्या है, ग्लोब जो है ट्रू मॉडल है, मिनिएचर फॉर्म है किसका? अर्थ का। अब आप ये देख रहे हैं इमेज में आपको ग्लोब दिख रहा है, हाँ जी बिल्कुल ग्लोब दिख रहा है। आप ये देख पा रहे हैं ना, थोड़ा सा मिनिएचर फॉर्म है अर्थ का, है कि नहीं है? है ये ग्लोब पूरा इसमें ऐसे बना रखा है डिजाइन, ये पूरा पकड़ने के लिए, ऐसे होल्ड करने के लिए आप ऐसे ऐसे राउंड एंड राउंड ऐसे मूव कराते हैं ग्लोब को, तो कैसा है, अर्थ जैसा है कि नहीं है? बीच से बिल्कुल बल्कि सा है राउंड, और ऊपर से थोड़ा फ्लैटन नीचे से है कि नहीं? तो ये क्या है, एक मिनिएचर, एक छोटा फॉर्म है किसका? हमारे अर्थ का। क्या है? ग्लोब। क्योंकि हमारा चैप्टर क्या है ये नहीं भूलना है, हमारा चैप्टर है globe. Globes may be of varying size and types. Globe कैसे हो सकते हैं? वेरिंग साइज एंड टाइप्स, मतलब अलग अलग वैरायटी, वैरायटी के साइज मिल जाएंगे और हमें टाइप्स में मिल जाएंगे, ठीक है। अलग अलग वैरायटी और साइज टाइप्स के मिल जाएंगे। Big ones which can not be carried easily, जो ईजिली हम कैरी नहीं कर सकते, इतने बड़े बड़े ग्लोब्स भी अवेलेबल हैं जी, बट हम वो कैरी नहीं कर सकते, ठीक है। स्मॉल पॉकेट वाले भी मिल जाएंगे ग्लोब्स, छोटे पॉकेट में भी रख लो, ऐसे ग्लोब्स भी मिल जाएंगे। And globe like balloons, balloons like के ग्लोब भी मिल जाएंगे। आप देखिए ग्लोब्स ना, ग्लोब ना हो गया, कोई टॉय हो गया जो इतनी वैरायटी में मिल रहा है अलग अलग साइजेस में। Which can be inflated and are handy and carried with ease. मतलब क्या हो सकता है, इनको आ-, आसानी से संभाला जा सकता है। बैलून जैसे आपने क्या करा, बैलून को आप वो करते हैं ना, फुलाते हैं, ऐसे फूलता है तो ऐसा ग्लोब का शेप आ गया, आप आराम से इसको कैरी कर सकते हैं। तो इसका मतलब आपको ये याद रखना है कि ग्लोब क्या है, ग्लोब आपके अर्थ का, हमारे जो अर्थ का एक मिनिएचर फॉर्म है। अर्थ को देखेंगे रियल में तो हम देख नहीं सकते, तो अर्थ को अगर देखना है, समझना है, तो हम किसको देख सकते हैं, हम ग्लोब को देख सकते हैं। सही बात है कि नहीं? आया समझ में? ये ग्लोब है, क्या इसको देख के समझ में आया? और आपने पहले से देखा है ना, फटाफट से कमेंट में बोलो यस मैम आ गया है, आ गया है, और लाइक कर दो, आ गया तो लाइक कर दो, ठीक है। तो अर्थ क्या है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, ग्लोब क्या है, अर्थ का एक ट्रू मॉडल है, मिनीचर फॉर्म है। अब ग्लोब क्या हमें अलग-अलग साइज में मिल सकता है? कि आप एक ही साइज इमेजिन करके चलते हैं कि इतना बड़ा हमें मिल जाएगा? नहीं, हमें ग्लोब अलग-अलग साइज में मिल सकता है और टाइप में भी मिल सकता है। कैसे टाइप्स में? जैसे हम देखेंगे कि लार्ज, अच्छे बड़े-बड़े ग्लोब्स भी मिल जाएंगे। जैसे क्या होता है, कभी कोई स्कूल में, लैब में ऐसे बड़े-बड़े ग्लोब्स रखे रहते हैं ताकि ईजिली हम प्लेस को, जगह को, कंट्री को आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। तो वो स्कूल वैसे पर्पज के लिए अच्छे रहते हैं, तो हमें बड़े ग्लोब्स भी मिल जाएंगे, बट हैंडी नहीं, हम कैरी नहीं कर सकते। देन ग्लोब जैसे बैलून्स के टाइप के मिल जाएंगे और छोटे पॉकेट जो है ग्लोब भी मिल जाएंगे, जो हम पॉकेट में रख के ऐसे लिए और पॉकेट में रखा काम हो गया, ऐसे ग्लोब भी मिल जाएंगे। तो हाँ, हमें ग्लोब जो है अदर अलग-अलग साइज और टाइप्स में मिलते हैं। मिलते हैं ना, मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं? चलिए मिलते हैं, आप लोगों ने भी कह दिया, आगे बढ़ेंगे। और ये क्या है, ये हमारा ग्लोब है। और ये भी हमें ध्यान रखना है कि जो हमारा अर्थ है वो फ्लैट एंड स्फेयर शेप का नहीं है, फ्लैट यानी बीच में बल्कि है, तो ऐसे ही हमारा जो ग्लोब है वो भी यही है, क्योंकि मिनीचर फॉर्म है ना। आया समझ में? चलिए The globe is not fixed. It can be rotated the same way as a top spin or a potter's wheel is rotated. अब क्या है, अब आप बोलेंगे ये क्या है, फिक्स नहीं है, क्या अर्थ भी फिक्स नहीं है? एक मिनट, एक मिनट, बिल्कुल टेंशन की बात नहीं है। आप ये ग्लोब देख रहे हैं, यहाँ पे ऐसे ऐसे लगा हुआ है कुछ, है ना, यहाँ पे भी ऐसे लगा हुआ है, ये लगा हुआ है ऐसे पिन जैसा, ठीक है। अब ग्लोब को आप ऐसे मूव करेंगे ना, ऐसे ऐसे आराम से आप घुमा पाएंगे, ऐसे कुछ बॉल को घुमा रहे, कुछ आप व्हील को ऐसे चक्कर को, चक्का होता है ना, उसको ऐसे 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 घुमा रहे। तो यही लिखा है कि ग्लोब फिक्स नहीं है। अगर फिक्स्ड होता ग्लोब तो क्या आप ग्लोब को ऐसे मूव कर पाते? आपने देखा होगा कभी स्कूल में देखना, ग्लोब जरूर मांगना अपने टीचर से, ठीक है, टीचर से ग्लोब जरूर मांगना। ये आपने देखा हो, पता हो तो अच्छी बात है, जिसे नहीं पता तो देखना, टच करके आप इसे राउंड करके देखेंगे, हाँ आपको ये वाली कंट्री देखनी, फिर आप राउंड कर सकते हैं वाली कंट्री। मतलब अगर फिक्स होता तो आपको ग्लोब को पकड़ के पूरा घुमाना पड़ता, ये ग्लोब है आपको पूरा ऐसे घुमाना पड़ता, बट राउंड हो रहा है तो आपने यूं घुमाया यूं घुमाया ऐसे करके, क्यों? क्योंकि फिक्स नहीं है, एक जगह पे फिक्स नहीं मिलेगा, आप राउंड एंड राउंड घुमा के चेक कर सकते हो। It can be rotated the same way as the as a top spin और पॉटर्स व्हील इज रोटेटेड. जैसे हम पॉटर की व्हील होती है ना, जो पॉटर पॉटरी करते हैं, क्या करते हैं, मतलब जो वो वास मतलब जो बनाते हैं, क्या बनाते हैं हम बोलते हैं उन्हें, याद है, मटके वगैरह बनाते हैं, हाँ याद आ गया, मटके वगैरह बना रहे हैं, तो नीचे ऐसे व्हील को ऐसे घुमाते हैं, फिर मटके को ऐसे शेप देते हैं, तो क्या हो गई, पॉटर्स व्हील हो गई। तो ऐसे ही हम भी ग्लोब को स्पिन कर सकते हैं, घुमा सकते हैं। स्पिन करना घुमाना होता है, घुमा सकते हैं कि नहीं घुमा सकते। ग्लोब फिक्स नहीं होता, हमने देखा यहाँ फिक्स नहीं है। आप इसे अगर ऐसे रियल होता ना तो आप ऐसे घुमाते थे घूमता, कभी आपको यहाँ इंडिया देखना इंडिया देख लेते, फिर इस साइड करते तो यहाँ की कंट्रीज आप देख सकते थे। ओके चलिए, On the globe, countries, continents and oceans are shown in their correct size. और सबसे इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, अगर पूछा जाए कि भले ग्लोब किसको कोई, कोई से भी साइज में हो, बड़े साइज का ग्लोब हो, बैलून वाला हो गया, पॉकेट वाला हो गया, बट, बट एक इंपॉर्टेंट सूचना ये है कि ग्लोब में जो कंट्रीज दिखाई है, जो कॉन्टिनेंट्स दिखाए हैं, जो ओशंस दिखाए हैं, वो अपने करेक्ट साइज में है, बिल्कुल करेक्ट साइज में। डजेंट मैटर, अगर एक ग्लोब है, इसको छोटा सा भी देख लूंगा ना, तो जिन जिन साइज में हमें जो ओशन से हमारी जो कंट्रीज हैं, साथ में क्या है हमारे जो भी कॉन्टिनेंट्स हैं, बिल्कुल सेम साइज में मिलेंगे, सेम साइज में, एक्यूरेट साइज में आपको मिलेंगे, तो करेक्ट साइज में। On the globe countries, continents and oceans are shown in their correct sizes. It is difficult to describe the location of a point on a sphere like the Earth. Now the question arises as to how to locate a place on it. We need certain points of reference and lines to find out the location of places. अब इतनी बड़ी लाइन क्या है मैम, हमें तो बिल्कुल समझ में नहीं आया। कोई बात नहीं, कोमल मैम सब समझ में आएगा, ठीक है। It is difficult to describe, क्या? It is difficult to describe the location of a point on a sphere like the Earth.
अब हमें जो है लोकेशन, कुछ भी लोकेशन देखना, ऐसे करना, डिस्क्राइब करना थोड़ा सा मुश्किल है, है कि नहीं है। स्फीयर लाइक अर्थ, हम इस अर्थ की बात करें ना तो स्फीयर लाइक अर्थ में हमें लोकेशन क्या करना है ऐसे पता करना थोड़ा डिफिकल्ट है हमारे लिए। Now the question is, अब क्वेश्चन क्या आता है, as to how to locate a place on it. अब हम प्लेस इसमें लोकेट कैसे करेंगे, हमें प्लेस लोकेट करना है, मतलब कोई प्लेस नहीं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे, अब हमें प्लेस लोकेट करना है, वो हम कैसे करेंगे, ठीक है। We need certain points of references and lines to find out the location of places. हमें क्या चाहिए पड़ेगा, हमें कुछ पॉइंट्स चाहिए पड़ेंगे, कुछ रेफरेंसेस, कुछ हेल्प्स चाहिए पड़ेंगी। क्या करने के लिए, जो लाइंस को हमें ऐसे देखेंगे तो हम लोकेट कर पाएंगे प्लेसेस कौन सी। जैसे एक ग्लोब है, हम ये देख के कैसे पता कर पाएंगे हम्म, कि जो कौन सी प्लेस क्या है, हम नहीं पता कर सकते। हमें कुछ लाइंस, कुछ पॉइंट्स मिलेंगे ना तो उसकी रेफरेंस से हम पता कर पाएंगे कि कौन सी लोकेशन है। आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? आया ना? एक बार और देखें। हाँ बिल्कुल देखते, क्योंकि कंफ्यूज नहीं होना है। ग्लोब फिक्स नहीं है। आप जब देखते हो कैसे ग्लोब को ऐसे राउंड एंड राउंड टच करके मूव कराते हो तो आपको समझ में आ जाता है ग्लोब क्या है, फिक्स नहीं है। It can be rotated at the same way as the top spin और a potter's wheel is rotated. ये सेम तरीके से क्या कर सकते हैं, इसको रोटेट कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। जैसे कि हम पॉटर जो होता है ना, वी वो बनाते, मटके बनाते हैं ना, एक गमले कुछ ऐसे शेप देते और ऐसे ऐसे व्हील को मूव करते, तो हम भी ग्लोब को ऐसे ऐसे मूव कर सकते हैं। इसलिए ग्लोब क्या है, फिक्स नहीं है, ठीक है। और ग्लोब में क्या होता है, ग्लोब में कंट्रीज दिखती है हमें, हमें कॉन्टिनेंट्स दिखते हैं, साथ में हमें ओशंस दिखते हैं। तो क्या ये करेक्ट साइज के? जी हाँ, ये अपने क्या है, करेक्ट साइज में अवेलेबल है। ओके, बट क्या प्रॉब्लम है कि इनमें अगर हमें लोकेशन देखनी, कुछ जगह देखनी है तो डिस्क्राइब करना थोड़ा मुश्किल है। बट हमें कैसे पता कर सकते हैं, लाइंस के थ्रू। अगर हमें लाइंस और पॉइंट्स मिल जाए तो इसके थ्रू हम लोकेशन जो है ग्लोब में पता कर सकते हैं। आया समझ में? लाइक कर दो फटाफट से। समझ में आ गया ना तो फटाफट से भाई लाइक कर दो। हम अपने अर्थ के बारे में, हमारे ग्लोब के बारे में पढ़ रहे हैं भाई, लाइक तो बनता है। A needle is fixed through the globe in a tilted manner which is called its axis. अब क्या है, ये जो आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, ये जो ये ऐसे ऐसे जो निडल है यहाँ पे एक फिक्स्ड मैनर में यहाँ पे ग्लोब में फिक्स्ड है। जो निडल है वो एक सुई है, निडल मतलब सुई, यह लिखा है ना निडल इज अ सुई, एक सुई है sorry, is fixed through the globe in a tilted manner. Tilted थोड़ा सा टेढ़ा, हम बोलते हैं ना फोटो खींचो थोड़ी टिल्ट करो, जैसे मैं हूँ, मैं अगर थोड़ी सी टेढ़ी हो जाऊँ ऐसे ऐसे टिल्टेड मैनर में, तो ऐसे फिक्स है। आपको दिख रहा है ग्लोब, ग्लोब में ऐसे दिख रहा है आपको, ऐसा नहीं दिख रहा आपको टेढ़ा सा है, मैं टेढ़ा रहूंगा, तो इस टाइप से टिल्टेड मैनर में थोड़ा सा टेढ़े में हमारा ग्लोब है। तो ये जो निडल है ना, निडल के थ्रू हमें इस तरीके को फिक्स करा है ताकि ग्लोब ऐसे टिल्टेड मैनर में दिखे। दिख रहा है? ओके, चलिए इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम एक्सिस बोलते हैं। क्या बोलेंगे हम इसे? एक्सिस बोलेंगे। जिस नीडल के थ्रू ऐसे यहाँ पे अर्थ टिल्टेड है ना, तो हम बोलेंगे एक्सिस। ठीक है, एक बार फिर से रीड करते हैं। The needle, a needle is fixed through the globe in a tilted manner which is called its axis. ठीक है, Two points on the globe through which the needle passes are two poles, north pole and south pole. अब क्या है, दो पोल जिनके थ्रू नीडल ऐसे जा रही है, यहाँ से जा रही है नीडल, फिर यहाँ भी है नीडल, तो ये क्या हो जाएगा, ये नॉर्थ पोल हो जाएगा, ये साउथ पोल हो जाएगा। ऑब्वियसली ऊपर साइड है नॉर्थ पोल, नीचे साइड है साउथ पोल। तो नीडल जो यहाँ पे लगी हुई है फिक्स करी, जो उसे एक्सिस भी बोलते हैं, उन्हें वो क्या है, नॉर्थ पोल दिखा रहा है हमें क्योंकि नॉर्थ साइड है, और साउथ पोल दिखा रहा है। आया समझ में? Two points on the globe through which the needle passes are two poles, north pole and south pole. ऐसे जगह जहाँ जगह से यहाँ से नीडल यहाँ यहाँ से पास हो रही है, तो ये क्या है, हमारे नॉर्थ एंड साउथ पोल है। The globe can be moved around this needle from west to east just as the earth moves. हाँ, जैसे कि मैंने कहा, जब हम जो है ग्लोब को ऐसे मूव कर सकते हैं, ऐसे रोटेट कर सकते हैं, तो क्या फ़ायदा है? Globe can be moved around this needle, मतलब इस नीडल के अराउंड हम ग्लोब मूव कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? हमने बताया ना, अगर किसी ने देखा तो ऐसे राउंड राउंड जैसे पॉटर की व्हील मूव कर रही, तो ऐसे ग्लोब भी हम मूव कर सकते हैं। फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, कैसे? वेस्ट टू ईस्ट, वेस्ट इस साइड से, जैसे ईस्ट इस साइड। चलो एक मिनट इसको बनाते हैं ना, यहाँ पे हम देख रहे हैं ये नॉर्थ साउथ, तो यहाँ पे कौन सा जगह वेस्ट साइड हो जाएगा, ये ईस्ट साइड हो जाएगा, ये वेस्ट साइड हो जाएगा, ईस्ट साइड हो जाएगा, नॉर्थ साउथ में तो नीडल है। तो क्या कर सकते हैं हम, वेस्ट से ईस्ट की तरफ ऐसे में ऐसे ऐसे जैसे है ये लगा है ग्लोब। अब मुझे मूव करना है ना, जैसे आप इमेजिन करो रियल है तो मूव करना है, तो मैं ऐसे ऐसे मूव कर सकती हूँ। वेस्ट से लेके ईस्ट साइड में मैं क्या कर सकती हूँ, मैं मूव कर सकती हूँ जैसे अर्थ मूव करता है वेस्ट से ईस्ट साइड में। अर्थ कैसे मूव करता है, इससे ये हमें पता चलता है, एक क्वेश्चन अराइज होता है कि अर्थ कैसे मूव करता है, यानी अर्थ मूव करता है वेस्ट टू ईस्ट में, ऐसे ऐसे यहाँ से जाएगा, यहाँ से ऐसे मूव करते हो ऐसे मूव करेगा, तो हम भी ग्लोब को ऐसे ही मूव करेंगे। आया समझ में? But remember there is a major major difference. The real earth has no such needle. It moves around its axis which is an imaginary line. But real में आपने अगर सोचा कि क्या ये डिजाइन, ये जो नीडल है, ये जो सुई लगी हुई है, क्या ये रियल में है? नो, no, बिल्कुल भी रियल में नहीं है, ये एक इमेजिनरी लाइन है। अर्थ अपने एक्सिस में ऐसे ही घूमता है, मतलब आप समझिए अर्थ मतलब बहुत ही बहुत ही वो है कि उसको किसी की हेल्प नहीं चाहिए, खुद ही खुद में अपने एक्सिस में घूम रहा है। यहाँ तो हमने ग्लोब बनाया तो हमने निडल के थ्रू बताया, बट जो अर्थ है वो अपनी एक्सिस में खुद ही खुद मूव करता है, उसको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि मेजर डिफरेंस क्या है अर्थ एंड ग्लोब में, क्योंकि हम क्या कह रहे हैं, ग्लोब अर्थ का मिनिएचर फॉर्म है, सेम है, सब कुछ वैसा ही है। तो डिफरेंस एक है, एक डिफरेंस है, बहुत बड़ा डिफरेंस है, जिसे हम एक्सिस बोल रहे हैं, नीडल बोल रहे हैं, वो रियल अर्थ में नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये बड़ा डिफरेंस हुआ ना। अभी तक तो हम सेम सेम सब कुछ मिनिएचर बोल रहे थे, बट अब मेजर डिफरेंस हमें पता चला, the real earth has no such needle. Real earth में कोई ऐसी नीडल नहीं दिखेगी, नहीं है। हम अर्थ की इमेजेस देखते हैं, हम जैसे बुक्स में हो गया, हमने मूवीज में देखे हो, या हम ऐसे नॉर्मली भी देखते हैं फ़ोन में, तो क्या हमें कोई नीडल लगी हुई दिखती है? ऐसा कुछ भी नहीं दिखता। हाँ, ग्लोब में ज़रूर हमें ऐसा दिखता है। तो यानी अर्थ में कोई नीडल नहीं है।
It moves around its axis which is an imaginary line. Earth अपने एक्सिस में ऐसे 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 मूव करता रहता है जो कि एक इमेजिनरी लाइन है। यहाँ पे तो हम जो ग्लोब को निडल की हेल्प से क्या है घुमाते हैं, बट अर्थ अपने दम पे करता है, इंडिपेंडेंट है अर्थ, किसी की हेल्प नहीं लेता, अपने एक्सिस पे खुद ही घूमता है, कोई निडल विडल नहीं चाहिए जैसे हमारे ग्लोब को चाहिए। आया समझ में? मजा आया? लगा अर्थ के बारे में जान के कुछ अच्छा, ग्लोब के बारे में जान के, तो फटाफट से लाइक कर दो, लाइक करो, चलो चलो तो लाइक करो, है ना। अब एक बार रिपीट कर लेते हैं, कंफ्यूज नहीं होंगे। निडल क्या है, ग्लोब में फिक्स रहती है, मिलती है, हाँ मिली हुई है, उसको हम क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। अब क्या होगा, हम कैसे मूव करेंगे, वेस्ट से ईस्ट में। ऐसा क्यों करेंगे, क्योंकि अर्थ भी वेस्ट से ईस्ट साइड में ही मूव करता है। और मेजर डिफरेंस क्या है, मेजर डिफरेंस ये है कि ग्लोब में लगी होती है नीडल, ग्लोब को चाहिए हेल्प ऑफ नीडल, बट हमारा जो अर्थ है वो अपनी एक्सिस पे, अपने दम पे, अपने बलबूते पे, अपनी मेहनत से बिना किसी की हेल्प लिए इंडिपेंडेंट होके मूव करता है। आया समझ में? चलिए आगे चलें। Another imaginary line running on the globe divides it into two equal halves. This line is known as the equator. Ma'am अभी नई चीज क्या गई, सुना है? सुनने में तो आया होगा इक्वेटर, बिल्कुल सुना होगा। क्या है ये इक्वेटर? क्या बोला इन्होंने? अर्थ को क्या है, एक इमेजिनरी लाइन डिवाइड कर रही है। जो अर्थ है ना, यहाँ पे दिख रही है किसी को इमेजिनरी लाइन दिख रही है? मुझे तो दिख रही है, देखिए ये दिख रही है ना यहाँ पे, ये जा रही है। चलो नहीं, इस कलर से नहीं बनाएंगे, अलग कलर से बनाएंगे हम, बनाएंगे वाइट कलर से बना लेते हैं। ये देखिए जो लाइन दिख रही है इमेजिनरी, मेरी लाइन थोड़ी टेढ़ी जा रही है बट मैं ऐसी लाइन में इसलिए बना रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि भाई यहाँ इमेजिनरी लाइन दिख रही, ये दिख रही है कि इमेजिनरी लाइन। क्या ये अर्थ को पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर रही? ये एक पार्ट हो गया, मानो ये दो, दो पार्ट हो गया, तो क्या अर्थ को, मेरी तो टेढ़ी आड़ी लाइन है बट ये स्ट्रेट जाती है ना, तो उसको बिल्कुल सीरियस मत लेना कि मैम लाइन नहीं बना पाई। अब थोड़ा हो जाता है ना, मेरी ड्राइंग तो आपने देखी है बट इसमें तो बनी हुई है। तो इसी लाइन को मैंने ऊपर बनाया कि फर्स्ट एंड सेकंड, मतलब दो पार्ट्स में, फर्स्ट एंड सेकंड तो मैंने ऐसी बना दी कि फर्स्ट पार्ट सेकंड, बट क्या कहा है इसमें, एक इमेजिनरी लाइन है जिसको हम क्या बोलते हैं इस इमेजिनरी लाइन को, ये जो इमेजिनरी लाइन है यही इमेजिनरी लाइन हमारी इक्वेटर कहलाती है। क्या कहलाती है इमेजिनरी लाइन हमारी? इक्वेटर। क्या करती है ये, जो ग्लोब में बीच में जाती है और डिवाइड करती है टू इक्वल पार्ट्स में, जो ग्लोब को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है एक इमेजिनरी लाइन, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम इक्वेटर बोलते हैं। करा ना इसने इमेजिनरी लाइन को, मतलब करा है लाइन ने डिवाइड, तो ये इक्वेटर है। The northern half of the earth is known as northern hemisphere and the southern half is known as the southern hemisphere. They are both equal halves. बहुत easy समझ में आएगा। अगर हम ये वाला पार्ट देख रहे हैं, ठीक है, ये वाला पार्ट देख रहे हैं तो इसमें, ठीक है, ये वाला पार्ट, इसको पहले इसको हटाओ, चलो फर्स्ट पार्ट इसको हटा दो, सेकंड पार्ट ये बीच से डिवाइडेड है, हाँ जी बिल्कुल है। अब यहाँ पे नॉर्थ साइड है, आपको पता है, जी हाँ बिल्कुल पता है, ये हमारा साउथ साइड है।
अब जो ऊपर का पार्ट जा रहा है वो है नॉर्थ साइड में, तो नॉर्थ साइड के इस पार्ट को बोलेंगे हम नॉर्दर्न हेमिस्फेयर। क्या बोलेंगे? नॉर्दर्न हेमिस्फेयर। आया समझ में? आया कि नहीं आया? नॉर्दर्न हेमिस्फेयर बोलेंगे। और जो नीचे का पार्ट है, जो साउथ साइड है, उसको क्या बोलेंगे? उसको सदर्न हेमिस्फेयर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Southern hemisphere. The northern half of the earth is called northern hemisphere. जो नॉर्दर्न हाफ है, ऊपर का जो हाफ है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर हो गया, ठीक है। और जो साउथ साइड का हाफ है, सदर्न हाफ है, वो क्या हो गया? साउदर्न हेमिस्फेयर हो गया। और अच्छी बात क्या है, और आपको भी दिख रहा है कि ये दोनों इक्वल हाफ्स में डिवाइडेड है। अगर आप इनका जो यहाँ से यहाँ डिफरेंस पता करेंगे ना तो इक्वल हाफ्स में निकलेगा, कोई किसी के साथ कोई समझौता, कोई जो है भेदभाव नहीं है, बढ़िया इक्वल उसमें बांटा गया है। कोई बिल्कुल ये नहीं कि इसको ज़्यादा दे दिया, साउथ को ज़्यादा दे दिया या नॉर्थ साइड ज़्यादा दे दिया, नहीं, बिल्कुल बीच में, बिल्कुल इमेजिनरी लाइन में बीच में बीच से काटा है, बिल्कुल इक्वल। जैसे आप लोग लड़ते हो ना कि भैया को ज़्यादा दे दिया, दीदी को ज़्यादा दे दिया, नहीं, इक्वल बांटा है। तो दोनों पार्ट जो है इक्वली डिवाइडेड है। ये लिखा है ना यहाँ पे, इक्वल हाफ्स में डिवाइडेड है। आया समझ में? चलिए, Therefore, the equator is an imaginary circular line and is a very important reference point to locate places on the earth. इसीलिए, इसीलिए जो इक्वेटर है बड़ी ही इंपॉर्टेंट इमेजिनरी लाइन है। क्या है? The equator is an imaginary circular line and is very important. एक इमेजिनरी सर्कुलर लाइन, ये जो लाइन है आपको ऐसे अर्थ में ऐसे नहीं दिखेगी, इमेजिनरी ऐसी लाइन बना रखी है। सर्कुलर, सर्कुलर क्यों है? ये तो हमें वन साइड दिख रहा है, पर पूरे राउंड ऐसे जो ग्लोब है वो भी राउंड है, अर्थ जो भी राउंड है, तो ऐसे पूरे राउंड में से सर्कल से ऐसे डिवाइड करा होगा ना, ऐसे बीच में आया होगा इक्वेटर। तो फर्स्ट हाफ सेकेंड हाफ, मतलब नॉर्दर्न साइड और सदर्न साइड दोनों साइड इक्वली बराबर है, बटा हुआ है। तो क्या है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इमेजिनरी लाइन है। क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट इमेजिनरी लाइन है ये। ये एक मिनट, इंपॉर्टेंट है, ऐसे ऐसे बनता है, इंपॉर्टेंट इमेजिनरी लाइन है। क्या? इक्वेटर क्यों है? क्योंकि इससे क्या पता चलता है, एक रेफरेंस पॉइंट है, इसके थ्रू हमें प्लेसेस पता चलती है अर्थ में। अगर हम जैसे देखेंगे ना कि हम बोलेंगे कि अर्थ देख रहे हैं, ठीक है, हम ग्लोब देख रहे हैं, अब हमें बताना है कि साउथ साइड में कौन सी कंट्रीज है, सदर्न साइड में, तो हम जैसे इक्वेटर की लाइन देखी, नीचे नीचे जो है वो साउथ साइड हो गया। अगर इक्वेटर की लाइन में हमें ऊपर नॉर्थ साइड देखना है तो ऊपर जैसे देखा तो नॉर्थ साइड हो गया। किसकी हेल्प से पता चला? ऐसी और भी बातें अभी हम पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। जस्ट रेफरेंस के लिए आपको शॉर्ट में छोटा सा एग्जाम्पल इसलिए बता रही हूँ, ईजी सा, ताकि आप देखिए जो डिवीजन है इससे आपको पता चल रहा है साउथ, इसमें नॉर्थ। तो ये क्या कर रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है जो हमें क्या बता रही है, प्लेसेस जो अर्थ में जगह है उनके बारे में हमें बता रही है। हम किसकी बात कर रहे हैं? हम ग्लोब की बात कर रहे हैं। आया समझ में? चलिए आगे बढ़े, ये एक बार और देखें, चलिए बिल्कुल देखते, कंफ्यूज, क्योंकि हमें कंफ्यूजन में नहीं रहना है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो इक्वेटर क्या है? इक्वेटर एक इमेजिनरी लाइन है। चलिए अब सब इसको हटा देते हैं।
इक्वेटर ये जो दिख रही है एक ब्लैक इमेजिनरी लाइन है जो ग्लोब को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है। पार्ट्स कैसे? नॉर्थ साइड में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, साउथ साइड में साउदर्न हेमिस्फीयर, साउदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। कैसे? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर नॉर्थ साइड बताती है, साउदर्न हेमिस्फीयर साउथ साइड बताती है। बताती है कि नहीं बताती? और अच्छी बात क्या है, ये इक्वली डिवाइडेड है, कोई किसी के साथ भेदभाव नहीं है। अब ये जो इक्वेटर का एक फायदा ये है कि मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इमेजिनरी लाइन है। क्यों है? क्योंकि इसके थ्रू हमें जो प्लेसेस हैं, जगह हैं, वो पता चलती है। चलती है कि नहीं चलती? जी बिल्कुल पता चलती है। तो ये इंपॉर्टेंट इमेजिनरी लाइन है। आया समझ में? आया समझ में तो फटाफट से लाइक कर दो। देखो आप भूल जाते हो लाइक करना, आप भूल गए हो, आप बिल्कुल लाइक करो। चलो, All parallel circles from the equator up to the poles are called parallels of latitudes. Latitudes are measured in degrees. अब मैम ये क्या आ गया, ये दिख रहा है आपको, ये सारे लैटिट्यूड है, मतलब लेटे में, ये समझ लीजिए लैटिट्यूड मतलब अगर इस टाइप की लाइन दिखेगी ऐसे लंबे में, अभी तो मैं ऐसे ही बना रही हूँ बिना ग्लोब के, तो ये आपकी लॉन्गिट्यूड है, बट अभी लॉन्गिट्यूड जाने देते हैं, जो ऐसे में दिखेगी, जो इस टाइप में, जिसको हम हॉरिजॉन्टल बोलते हैं, तो ये वाली लाइन को क्या है, ये इस टाइप की लाइन, ये है लैटिट्यूड। इनको क्या बोलेंगे, इनको हम लैटिट्यूड बोलेंगे। जो ऐसे में है ना, अर्थ है, ग्लोब है, तो ग्लोब के ऐसे ऐसे में बन रही, तो यानी लेटे में है, हॉरिजॉन्टल में, तो ये क्या कहलाती है, ये लैटिट्यूड है। आप ये समझ सकते हैं लैटिट्यूड यानी जो लेटी हुई है, लॉन्गिट्यूड यानी लंबे में जो लॉन्ग ऐसे खड़ी हुई है। अभी उसको भी पढ़ेंगे, पहले इसको समझें। तो क्या है ये, All parallel circles from the equator. अब इक्वेटर देखिए, हमने देखा था ना यहाँ पे, एक बार बना देती हूँ, जैसे हमारा ग्लोब है, ग्लोब में हमने देखा था इक्वेटर ऐसे देख लिया, चलो ऐसे बना लिया, ठीक है। अब इक्वेटर के पैरेलल में जो लाइन चलेगी, वाइट से बना देती हूँ, पैरेलल में चल रही है, ठीक है, ऐसे चल रही है, ऐसे चल रही है, ऐसे चल रही है, तो ये क्या हो गई, ये क्या हो गई, ये हमारी latitudes है जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, है कि नहीं, जो ये इक्वेटर लाइन है मेन तो है ना, ये येलो वाली हमारी इक्वेटर लाइन है। अब जो ऐसे में है ये सारी हमारी क्या है, ये हमारी है लैटिट्यूड। क्या है ये हमारी लैटिट्यूड। आया समझ में, आया समझ में कि नहीं आया? चलो अच्छा खासा सर्कल भी बन गया। तो क्या है, all parallel circles from the equator, जो भी सर्कल रहेंगे इक्वेटर के पैरेलल में। सर्कल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि राउंड बनेगी लाइन, हमारे सामने तो वन साइड दिख रहा है तो हम सोच रहे हैं शायद वन साइड है, बट ये पूरा राउंड बनेगी ना, तो जो भी पैरेलल है किसके, हमारे इक्वेटर के, up to the poles are called parallels of latitude. जिन्हें क्या बोलेंगे, उन्हें हम बोलते हैं parallels of latitudes. Latitudes are measured in degrees. और हम इन्हें मेजर्ड कैसे करेंगे, अगर हमें मेजर करना है ना कि कौन सी डिग्री पे कौन सा लैटिट्यूड है, तो हम मतलब कौन सा लैटिट्यूड कहाँ है, किस, हम उससे मेजर करेंगे, जैसे हम सेंटीमीटर्स बोलते हैं, इंचेस बोलते हैं, तो ऐसे ही याद रखना latitudes को हम डिग्री में, जैसे लिखा है ना 20 degree north, 20 degree north, 60 degree north, 80 degree, अभी इक्वेटर के बाद 20 डिग्री साउथ, तो ये क्या है, अब आपने देखा कि ये इक्वेटर की लाइन है इमेजिनरी ऐसी, इसके ऊपर नॉर्थ क्यों है? क्योंकि ऊपर वाला साइड नॉर्दर्न है। अभी तो आपको राउंड है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि साउथ का साइड इतना कम क्यों हो गया, नॉर्थ का इतना क्यों? क्योंकि इक्वली डिवाइडेड है, एक साइड से सिर्फ इमेज ऐसी है कि आपको ऐसा लग रहा है कि बस साउथ को तो बेचारे को कुछ मिला ही नहीं। नहीं है, बराबर है, टेंशन नहीं, बिल्कुल बराबर ही रहता है, एक्यूरेट। तो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो डिग्रीज में रहता है कि 20 degree south, 20 degree north, 40 degree north, दिख रहा है, आ रहा है समझ में? तो क्या है, पैरेलल सर्कल फॉर्म होता है इक्वेटर में, जो क्या है अप टू द पोल्स, जो पैरेलल लाइंस कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? Parallels of latitude. Latitudes are measure in degrees. और किन में हम मेजर कर सकते हैं? हम लैटिट्यूड को डिग्रीज में मेजर कर सकते हैं। ये देखा ना आपने, इक्वेटर ये येलो येलो, तो इसके ऐसे ऐसे पैरेलल में जो जा रहे हैं ये लैटिट्यूड है, लेटे हुए ना horizontal. The equator represents the zero degree latitude. Equator क्या रिप्रेजेंट करता है? इक्वेटर क्या बताता है? जीरो डिग्री लैटिट्यूड। क्या बताएगा इक्वेटर हमें? जीरो डिग्री लैटिट्यूड। ये देखिए यहाँ है, अब ये हमारा येलो से बना देती हूँ, हमारा इक्वेटर है ना, यहाँ से जो आएगा ना ये वाली डिग्री जो मिलेगी हमें, ये रहेगी जीरो डिग्री। क्या रहेगी? ये हमारी जीरो डिग्री है कि नहीं है? ये क्या दिख रही है हमारी? ये जीरो डिग्री पे हमारा इक्वेटर रहेगा। तो the equator represents the zero degree latitude. The distance from the equator to either of the poles is one fourth of the circle round the earth. अब ये समझ में नहीं आया मैम, जो हम कह रहे हैं ना distance, the distance from the equator to the either of the poles is one fourth of the circle round to the earth. Ma'am ये समझ में नहीं आया। आपने देखा इक्वेटर लाइन है, अब मैं इसको रेड से बनाती हूँ। अब आप जो डिफरेंस देखेंगे ना, पोल्स, पोल्स को पहले हम बना लेते हैं, हम इसको नॉर्थ ग्रीन से बना लेते हैं, साउथ है, दिख रहा है, साउथ है, नॉर्थ साउथ। अब ये जो डिफरेंस है ना बराबर का, ये, ये डिफरेंस हो, ये, ये है, ये कितना आएगा, ये वन फोर्थ है। ये कितना है डिफरेंस, ये जो डिफरेंस है ये वन फोर्थ है। तो यही कह रहे हैं कि जो इक्वेटर से डिस्टेंस आ रहा है ना दोनों पोल्स के साइड में, यहाँ से लेके इस पोल्स में चले जाओ, यहाँ से लेके इस पोल में चले जाओ, बिल्कुल बराबर है। तो कितना आएगा, वन फोर्थ आएगा। पूरे जो इक्वेटर का कितना, सॉरी ग्लोब का कितना आएगा, वन फोर्थ आएगा। तो फिर से रीड करते हैं, समझ में आएगा। The distance from the equator, distance from the equator, equator है, हाँ जी है, लिख देती हूँ, कंफ्यूजन है तो इक्वेटर भी लिख देते हैं यहाँ पे, कोई दिक्कत बिल्कुल डाउट नहीं छोड़ेंगे आपके लिए। Equator, distance from the equator to either of the poles, either मतलब दोनों साइड के पोल्स में, नॉर्थ साइड भी साउथ साइड भी। मेरी जो है लाइन टेढ़ी है बट डिफरेंस मतलब आप ये समझिए कि बराबर है, ठीक है। मेरे साथ टेढ़ा जा रहा है क्योंकि आपको पता ही है अपने, हमसे एक्यूरेट तो बनेगा नहीं, बट आपके रेफरेंस के लिए बनाया है कि ऊपर नीचे ऐसे बराबरी में डिवाइडेड है। कैसा है, either of the poles is one fourth of the circle round to the earth, मतलब ये जो पूरा सर्कल है ना इसका वन फोर्थ हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ऐसे में देखो ये सिर्फ वन फोर्थ पार्ट होगा कि नहीं होगा, ये सिर्फ वन फोर्थ पार्ट होगा कि नहीं होगा? जी हाँ बिल्कुल होगा। तो ये क्या है, वन फोर्थ है। एक बार और समझते, बिल्कुल डाउट नहीं रखेंगे। देखिए ग्लोब है, ग्लोब को इक्वेटर में ऐसे इमेजिनरी लाइन में बांटा हुआ है, बांटा हुआ है। अब दोनों पोल्स में, जो दोनों पोल्स में क्या है, बराबर में बटा हुआ है, यहाँ से लेके यहाँ तक नॉर्थ, यहाँ से लेके यहाँ तक साउथ, बीच में इक्वेटर। कितना है टोटल अर्थ का? वन फोर्थ है। कितना हो गया? वन फोर्थ हो गया। आया समझ में? चलिए, Thus, 90 degrees north latitudes mark the north pole and the 90 degree south latitude mark the south pole. अगर हम बात करें, इसीलिए, इसीलिए अगर जो हम मार्क करते हैं ना, 90 degree north latitude marks the north pole, ये दिख रहा है आपको? अच्छा इसमें तो नहीं है, चलिए या तो 90 डिग्री यहाँ पे कर लो, चलो यहाँ पे बनाते हैं, ये है नॉर्थ का ले लेते हैं, रेड से करते हैं, ये नाइन, ये नॉर्थ पोल यहाँ दिख रहा है आपको, इसको मैं लिख दूं 90 डिग्री, तो ये क्या है, ये आपके इक्वेटर से यहाँ से ऐसा पूरा ऐसे, रुको लाइन भी टेढ़ी जा रही है, ये क्या हो जाएगा आपका 90 डिग्री, वन फोर्थ में इक्वल हो जाएगा। आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? तो the, the 90 degree north latitude marks the north pole and 90 degree south latitude marks the south pole. जो 90 डिग्री वो क्या मार्क करेगा, वो साउथ पोल मार्क करेगा। क्या मार्क करेगा? साउथ पोल। मतलब यहाँ तो आपको सिर्फ क्योंकि नॉर्थ दिख रहा है ना, मतलब यहाँ पे हो जाएगा 90 डिग्री, ये नॉर्थ में जाएगा 90 डिग्री नॉर्थ, यहाँ पे जगह नहीं, यहाँ लिख देती हूँ ये 90 डिग्री साउथ जाएगा। आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? आ गया ना? चलिए क्या लिखा हमने, क्या देखा भाई, जो latitudes हैं हमारे, इनके बारे में देखा हमने, क्या पैरेलल ऑफ Latitudes, और इक्वेटर क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा 0 डिग्री, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। क्या है, हमने इसको देख के समझ में आया ये Latitudes है, सारे जो लेटे में ये हमारे क्या है, ये हमारे Latitudes हैं। ओके, सो अभी तो हमने जो क्या देखा, जो आपके Latitudes के बारे में, नाउ देखते हैं all parallels north of the equator are called north latitudes. अब ये क्या है, ये दिख रहा है आपको, ये सारा आपको दिख रहा है। हम क्या बात कर रहे हैं, हम इक्वेटर। अब ये इक्वेटर क्या है, हमने देखा था ना, ये देखा था ना अभी, इक्वेटर ऐसे बीच में जो है ये जीरो डिग्री शो करता है, इक्वेटर है। मेरी थोड़ी लाइन टेढ़ी होगी, चलो मैं इसको रब करके फिर से बनाती हूँ। ये जो है ये हमारा क्या है, इक्वेटर, जो क्या है जीरो डिग्री पे। आराम से समझेंगे, कोई जल्दीबाजी नहीं होगी, कोई टेंशन नहीं होगी। All parallels, parallels north of the equator are called north latitudes. मतलब जो नॉर्थ है इक्वेटर के, इक्वेटर के नॉर्थ साइड में, ये क्या नॉर्थ है? जी हाँ बिल्कुल नॉर्थ है। ये क्या साउथ है? हाँ जी बिल्कुल ये साउथ है। तो जो यहाँ के पैरेलल्स हैं, ये जो जा रहे हैं ना, यही सारे ये वाले जो पैरेलल्स हैं, ये क्या है, नॉर्थ साइड के कहलाएँगे। कहलाएँगे कि नहीं कहलाएँगे? गलत बोल रही हूँ क्या? क्या मैं गलत बोल रही हूँ? नहीं, मैं बिल्कुल सही बोल रही हूँ। हमने यही देखा था ना कि इक्वल हाफ्स में जो है डिवाइड करता है इक्वेटर। ये हमारा नॉर्दर्न साइड हो गया, ऊपर का साइड हो गया, नॉर्थ का साइड हो गया, ये हमारा सदर्न साइड बताता है, सदर्न हेमिस्फीयर। तो ऊपर जो लाइंस है, जो भी Latitudes हैं, पैरेलल Latitudes हैं, वो क्या होंगे, वो नॉर्थ डायरेक्शन बताएँगे। तो यही है ना कि all parallel north of the equator are called north latitudes. वो क्या कहलाएँगे, north latitudes obviously. Similarly all parallel south of the equator are called south latitudes. हाँ जी बिल्कुल। अब जो साउथ में है, क्या वो साउथ नहीं कहलाएँगे? ये जो है ये इस साइड में है, ये जो ऐसे में जा रहे हैं ये क्या कहलाएंगे, ये इनको क्या कहेंगे हम, ये साउथ में, पूरा ये हमारा साउथ, यहाँ से पूरा साउथ है ना, इक्वेटर के नीचे साउथ, इक्वेटर के ऊपर ये नॉर्थ ही नॉर्थ, ठीक है। तो जो इक्वेटर के ऊपर के Latitudes रहेंगे उन्हें हम क्या बोला करेंगे, उन्हें हम नॉर्थ करके डिनोट करेंगे, और जो इक्वेटर के नीचे के जो आपके Latitudes रहेंगे वो साउथ करके हम डिनोट करेंगे। और कैसे करेंगे वो चीजें हम समझेंगे, बट ये नीचे के ऊपर के हैं नॉर्थ, नीचे के जो है वो साउथ। आया समझ में? चलिए, The value of each latitude is therefore followed by either the word north और साउथ। जैसे कि मैंने कहा ना आपको कि जो भी वैल्यू है, हम जो वैल्यू बताएंगे, जिस भी वैल्यू या डिग्री को जो भी हम डिनोट करेंगे, कैसे बताएंगे वैल्यू को, each latitude is therefore followed by the either the word north और साउथ। मतलब हम या तो लैटिट्यूड को मतलब ऐसे नॉर्थ करके या साउथ करके हम उन्हें डिनोट करेंगे कि भाई ये नॉर्थ का लैटिट्यूड है या साउथ का लैटिट्यूड है, ऐसे हम इन Latitudes को डिनोट करेंगे। Generally this is indicated by the letter N और S. जनरली कैसे डिनोट किए जाते हैं, इन्हें N और S करके हम क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, ठीक है। ये जैसे है ना, यहाँ पे हम इनको N, जैसे मैंने लिख दिया ना नीचे S, S यहाँ पे मतलब साउथ, N मतलब ये नॉर्थ। आया समझ में? तो इनको नॉर्थ या साउथ यानी N और S करके हम डिनोट कर सकते हैं इनकी डिग्रीज को, नंबर्स को। For example both Chandrapur in Maharashtra India and Belo Horizonte in, कहाँ है बेलो होरिजोंटे? ब्राजील में है, South America, are located on parallel, on where parallel of about 20 degree latitude. कहाँ पे भाई पैरेलल, ये जो 20 डिग्री लैटिट्यूड है इनके, जैसे 15 है ना, तो समझो यहाँ पे होगा 20 डिग्री 15 के यहाँ पे पहुंच गया, ये हमारे यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे होगा, यहाँ पे कहीं पे होगा, यहाँ पे 20 डिग्री में ऐसे यहाँ पे लोकेटेड है of about 20 degree latitude, but the former is 20 degree north of the equator and the latter is 20 degree south of the equator. Ma'am ये क्या है, ये कुछ समझ में नहीं है बिल्कुल। मैंने कहा टेंशन नहीं, घबराना नहीं है, डरना नहीं है। देखिए इनको हटाएं, इनको हटाते हैं, चलो इनको पूरा रब करते हैं, अच्छे से समझेंगे, आराम से समझेंगे, कोई जल्दीबाजी भगदड़ भीड़ नहीं मचेगी। देखिए ये आपको पता है, ये हमारा यहाँ पे, इसको नहीं, इसको रेड से कर देती हूँ, पर्पल से कर देती हूँ। ये हमारा नॉर्थ साइड है, क्या हम ये समझ रहे हैं? जी हाँ, ये हमारा साउथ साइड है। ये हम कैसे समझ रहे हैं? इक्वेटर से। इक्वेटर की लाइन में मैं एक काम कर देती हूँ, येलो से ऐसे कर देती हूँ तो आपको पता चल जाएगा। ये जीरो डिग्री से स्टार्ट है, ये हमारा इक्वेटर। मैं जानबूझ के मैंने आगे से करा है ताकि आपको समझ में आ जाए ये वाली लाइन जो है इक्वेटर की, ठीक है। इसको ऐसे कर देते हैं, लिखा है वैसे समझ में आ रहा है बट, और ये क्या माना जाएगा, ऐसे जीरो डिग्री। ये क्या मान रहे हैं हम, इसे जीरो डिग्री मान रहे हैं। अब इसमें इन्होंने क्या कहा है कि फॉर एग्जाम्पल जैसे जो चंद्रपुर है, जो कहाँ है, महाराष्ट्र में। चलो चंद्रपुर हमें महाराष्ट्र में मिल गया, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। जो इंडिया में है, भारत आ गया। अब जो एक बेलो होरिजोंटे है वो कहाँ है, ब्राजील में है। और ब्राजील कहाँ है, साउथ अमेरिका में। कहाँ हम ये इंडिया और साउथ अमेरिका की बातें हम कहाँ से करने लगे, ऐसे करने लगे, अभी समझ में आएगा। आर लोकेटेड वेयर, कहाँ लोकेटेड है, are located Are located on parallels of about 20 degree. ये ऐसे पैरेलल्स में लोकेटेड है। ये जब पैरेलल्स हम किन्हें कह रहे हैं, ये ऐसे लैटिट्यूड को हम कह रहे हैं, मतलब ऐसे पैरेलल्स में लोकेटेड है। यहाँ पे मतलब इसको अलग कलर से कर लेते हैं, किससे करें, चलो इसको कर देते रेड से। यहाँ ऐसे में ऐसे जो पैरेलल्स में ऐसे लोकेटेड है ना। अब ये 15 डिग्री दिख रहा है आपको, ये 15, यहाँ 15, तो 20 डिग्री कहाँ हो सकता है? 20 डिग्री यही होगा ना, 15 के बाद 30 और 15 के बीच में यही हो सकता है। हो सकता है कि नहीं हो सकता, ये बताओ मुझे। बिल्कुल हो सकता है ना। चलो उसको ब्लैक से, जैसे इन्होंने लिखा है हम भी ब्लैक से लिखते हैं। समझो यहाँ पे कहीं पे हमें मिल गया ये 20 डिग्री, ऐसे 20 डिग्री पे नहीं, इसको रब करते हैं, पतले उससे लिखेंगे। ये हमें यहाँ पे समझो यहाँ पे ऐसे 20 डिग्री मिल गया, ये 20 डिग्री यहाँ समझ लीजिए, फिर यहाँ पे ये 20 डिग्री यहाँ मान लो। अब 20 डिग्री ऑब्वियसली 15 और 30 के बीच में ही आएगा कि नहीं आएगा? हाँ जी बिल्कुल, 15 और 30 के बीच में ही हमें कहीं ना कहीं मिलेगा ना। यहाँ पे तो हमें 1 2 3 4 5 ऐसे मिलेंगे, 15 से लेकर 30 के बीच में हमें क्या मिल जाएगा? हमें 20 डिग्री मिल जाएगा। मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, है ना। तो क्या कहा है कि are located on the parallel of about 20 degree latitude. भाई 20 डिग्री लैटिट्यूड के पैरेलल में ये दोनों ही, दोनों ही लोकेटेड है। दोनों कौन से? जो एक साउथ अमेरिका में है जगह, दूसरी कहाँ है? इंडिया में है। अब हम साउथ अमेरिका और इंडिया की जगह क्यों हम ये देख रहे हैं? हम इसलिए देख रहे हैं क्योंकि ये बता रहा है, क्या बता रहा है देखते हैं। Are located on parallel of about 20 degree latitude. चलिए अच्छी बात है। But the former is, but the former is 20 degree north of the equator and the latter is 20 degree south of it. मतलब क्या है? फॉर्मर मतलब जो पहले वाला है, पहला कौन सा देखा हमने? पहला हमने इंडिया का देखा चंद्रपुर, देखा कि नहीं देखा? इसको फर्स्ट दे देते हैं। तो ये जो पहला वाला है ये 20 डिग्री नॉर्थ साइड में, नॉर्थ साइड हमारा ये चल रहा है कि नहीं चल रहा? ये सारा हमारा नॉर्थ है कि नहीं है? गलत बोल रही हूँ क्या? क्या मैं गलत बोल रही हूँ कि सही बोल रही हूँ? ये अगर इक्वेटर से ऊपर है, ये सारा नॉर्थ है, पूरा नॉर्थ ही नॉर्थ में लिख देती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। ये पूरा नॉर्थ है। तो हमारा जो चंद्रपुर है, क्योंकि फॉर्मर बोला तो फॉर्मर यानी फर्स्ट वाला जो है, former is 20 degree north of the equator, मतलब 20 degree north of the equator, equator line ये है, तो इसके ऊपर 20 डिग्री नॉर्थ पे मतलब हमारा चंद्रपुर यहाँ मिल जाएगा, हमारा चंद्रपुर हमें यहाँ मिल जाएगा। मैं एक बड़ा सा डॉट यहाँ कर देती हूँ, हमारा चंद्रपुर समथिंग है 20 डिग्री की, तो इस एरिया में कहीं हमें मिल जाएगा। रुको अलग कलर से करते हैं, यहाँ पे कहीं हमें चंद्रपुर मिल जाएगा, ठीक है। मतलब एग्जैक्टली पोजीशन हमें नहीं पता, बट 20 डिग्री नॉर्थ पे बोल रहे हैं, नॉर्थ साइड में, तो कहाँ है? नॉर्थ ऊपर हुआ ना, इक्वेटर के ऊपर हमने देखा था नॉर्थ हेमिस्फेयर, नीचे है हमारा सदर्न हेमिस्फेयर। तो हमें कह रहे हैं फॉर्मर वाला दोनों है पैरेलल में ही, पैरेलल में ही है दोनों, बट फर्क क्या है कि जो फॉर्मर वाला है यानी पहला वाला है वो क्या है, नॉर्थ डिग्री पे, नॉर्थ मतलब पैरेलल्स पे 20 डिग्री के, तो ये 20 डिग्री हम 15 से 30 के बीच में आएगा कि नहीं आएगा, ये हमने लिखा है, जी हाँ हमने बिल्कुल लिखा है। तो यहाँ पे समझो हमारा चंद्रपुर है, बट इसी ऐसे ही पैरेलल में, ऐसे ही पैरेलल में हमें 20 डिग्री किसकी बात हो रही है अब, and the latter is 20 degree south of it. और जो लेटर बाद वाला कौन सा है हमारा, बाद वाला हमारा साउथ अमेरिका है, मतलब ये जो हमारा बेलो होरिजोनटे है जो ब्राजील में है वो कहाँ है, वो यहाँ पे हो जाएगा, मतलब समझो यहाँ पे हो जाएगा, ये समझ लीजिए। तो भले ही दोनों पैरेलल्स में है, पैरेलल साइड में है, बट एक नॉर्थ में है एक हमारा साउथ, साउथ में, भले ही दोनों ये जो पैरेलल लाइंस जा रही है ऐसे पैरेलल में है, बट एक साउथ में है और एक नॉर्थ में। क्या अगर मैं इसे, इसे अलग कलर में नॉर्थ लिख दूं तो गलत हो जाएगा, साउथ लिख दूं तो गलत हो जाएगा क्या? ये पूरा साउथ वाला एरिया है, ये पूरा साउथ है हमारा, है कि नहीं है? एस एस जो मैं लिख रही हूँ ये पूरा हमारा साउथ है कि नहीं है? हाँ जी बिल्कुल, ये पूरा हमारा साउथ का एरिया है। तो यहाँ पे ये जो एरिया है, ये जो ब्लैक हमने बनाया है, ये नॉर्थ साइड में हमें इंडिया का मिल रहा है चंद्रपुर, और पैरेलल में ही है, वो भी पैरेलल में, वो भी पैरेलल में, बट वो नॉर्थ साइड में है और ये इक्वेटर के नीचे जो एरिया है यहाँ साउथ साइड में आया समझ में। साउथ लिख दिया तो इक्वेटर के नीचे यहाँ वाले साइड में, नॉर्थ लिख दिया तो इक्वेटर के ऊपर वाले साइड में, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, आया समझ में? तो यही बात थी, आ गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। We therefore say that Chandrapur is situated at 20 degree north latitude and Belo Horizonte is situated at 20 degree south latitude. हमने अभी यहाँ पढ़ा था ना कुछ यहाँ पे कि नॉर्थ और साउथ से हम डिनोट करते हैं, किससे डिनोट करते हैं हम? नॉर्थ एंड साउथ से डिनोट करते हैं। तो वही ये कह रहे हैं, वही ये क्या कह रहे हैं कि अब हम कैसे डिनोट करेंगे, क्योंकि हमने ये देख लिया कि भले ही दोनों लैटिट्यूड में, भले ऐसे लाइन में, ग्लोब की ऐसे लाइन में दोनों ही सिचुएटेड है, ठीक है, ऐसे लाइन में दोनों ही सिचुएटेड है, अच्छी बात है भाई है, बट बीच में हमारा क्या आ गया, इक्वेटर। इक्वेटर को हम येलो से बना लेते हैं पूरा ऐसे, एक मिनट, किससे बनाएंगे हम इक्वेटर को? इक्वेटर को हम ऐसे येलो से बनाएंगे जो जीरो डिग्री पे है, ये जीरो डिग्री, हाँ जी बिल्कुल जीरो डिग्री है। अब हमारा जो इंडिया है, अब इसमें अच्छे समझेंगे समझ में आएगा। हाँ, हमारा जो इंडिया का है, जो हमारा चंद्रपुर है, वो अगर मानो यहाँ पे इस लैटिट्यूड में, तो हमें यहाँ मिल जाएगा। तो इसको हम किससे डिनोट कर रहे हैं, हम कहेंगे चंद्रपुर कहाँ है, 20 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड में है। क्या ये नॉर्थ एरिया नहीं है? क्या इस पूरे एरिया को यहाँ सबको हम नॉर्थ नहीं कह सकते? जी हाँ बिल्कुल कहते हैं। और इसको हम साउथ नहीं कहेंगे? जी हाँ पूरा साउथ कहेंगे। तो ये है, ये भी लैटिट्यूड में बट ये नॉर्थ साइड में, और ये भी लैटिट्यूड में है बट ये कहाँ है, साउथ साइड में है कि नहीं है? ये साउथ साइड में है, ये नॉर्थ साइड में है कि नहीं है? जी हाँ बिल्कुल है। तो यही बात है कि इसको ये लिखेंगे 20 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, और बेलो होरिजोनटे जो कि सिचुएटेड है कहाँ, नॉर्थ अमेरिका में, वो कहाँ है, 20 डिग्री साउथ लैटिट्यूड में इसे कहेंगे। कहाँ कहेंगे, 20 डिग्री साउथ लैटिट्यूड। जैसे हमें यहाँ दिख रहा है ना, यहाँ पे एक मिनट एक हटा दूं, ये इस टाइप का मैंने बनाया था लैटिट्यूड में दोनों, एक यहाँ पे बना दिया था मैंने, एक यहाँ पे, तो इस टाइप का, ठीक है।
एक हमारा मतलब हमने देखा ना, पहला हमारा चंद्रपुर कहाँ मिल जाएगा, ऊपर, और जो हमारा ब्राजील जो साउथ अमेरिका में वो हमें नीचे मिल जाएगा। सॉरी साउथ अमेरिका था वो नीचे। As we move away from the equator the size of the parallels of latitude decreases. अगर हम क्या करते हैं, जो मूव अवे होते हैं किससे, इक्वेटर से, जब हम दूर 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 से ऐसे जाते हैं तो क्या होता है, as we move away from the equator the size of the parallels of latitude decrease. जो साइज है ना पैरेलल्स जो latitudes के, ये जो साइज है ये किसका, एक बार देखते हैं यहीं पे वापस, ये जो साइज है इनका धीरे धीरे डिक्रीज होता है। क्या आपको दिख रहा है इनका डिक्रीजेस साइज है ना, ये ऐसे ऐसे राउंड में है पूरा, ये मैं समझी सामने जो दिख रहा है वही है, पूरा राउंडेड राउंड है। साइज डिक्रीज हो रहा है कि नहीं डिक्रीज हो रहा। अब हम ऐसे ऐसे जाते जा रहे हैं, अब इनसे जाते जाएंगे इक्वेटर से, किससे बोला है, यहाँ पढ़ो ध्यान से, ध्यान से पढ़ो, यहाँ पे लिखा है ना हमें इक्वेटर से जैसे दूर जाएंगे, इक्वेटर कहाँ है, क्या इक्वेटर यहाँ नहीं है? जी हाँ, ये हमारा पूरा इक्वेटर है। अब इक्वेटर से जैसे हम दूर जा रहे हैं, अब यहाँ से दूर जा रहे हैं और ये भी इक्वेटर से दूर जाते आ रहे हैं, तो आप ये जो लैटिट्यूड की लाइन की जो साइज देख रहे हैं, मतलब जो लेंथ देख रहे हैं, छोटी हो रही कि नहीं हो रही, ये पहले बड़ा दिख रहा है, फिर इससे थोड़ा छोटा, फिर ये छोटा, फिर छोटा, ये बहुत छोटा, क्या दिख रहा है, समझ में आ रहा है? मतलब जब इक्वेटर से दूर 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 जाते जा रहे हैं तो जो लैटिट्यूड की जो पैरेलल लाइन्स है वो स्मॉल होती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है। दिख रहा है आपको जैसे इक्वेटर से दूर जा रहे हैं। आया बहुत अच्छे से समझ में, कोई कंफ्यूजन तो नहीं? एक बार और देखें, एक बार और अच्छे से समझे, देखें वापस से। चलिए, बिल्कुल कोई आपको टेंशन कंफ्यूजन में नहीं छोड़ेंगे। एक बार देखते हैं इसमें फटाफट से स्टार्ट करते चलिए। तो ग्लोब के बारे में कि ट्रू मॉडल होता है किसका, अर्थ का। ये तो हमने समझा था बहुत अच्छे से कि भाई अलग अलग शेप साइजेस में हमें मिलता है। आगे बढ़ते हैं, ग्लोब फिक्स नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, बट जो अर्थ है वो तो भाई अपनी जगह पे एक्सिस पे मूव कर रहा है। साथ में ग्लोब में कंट्रीज, कॉन्टिनेंट सब कैसे अपने करेक्ट साइज में दिखते हैं, ये हमने पढ़ा था। It is difficult to describe the location of point sphere of like the earth. मतलब हम ये नहीं कह सकते एग्जैक्टली लोकेशन कैसी का है, बट हम जो क्या है लाइंस के थ्रू जो हम पढ़ेंगे कि कैसे क्वेश्चन अराइज होता है कि लोकेशन कैसे पता कर सकते हैं, तो हम वो अभी आगे पढ़ेंगे। हमने देखा था ना लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के थ्रू जब हम ये चीज़ें जानेंगे, टाइम लोकेशन हम पता कर सकते हैं। नीडल क्या है, फिक्स्ड है इसमें हमारे ग्लोब में, ताकि हम मूव कर सकें, बट रियल अर्थ में कोई ऐसी नीडल नहीं है। Two points of the globe through which the needle passes are two poles. अब जिन टाइम उससे पास कर रही है जगह से नीडल ये वाली, तो ये क्या है, दो पोल है, एक नॉर्थ पोल है और एक कौन सा साउथ पोल है, ठीक है। Globe can be moved around this needle from west to east just as earth moves. हम ग्लोब को वेस्ट टू ईस्ट साइड में मूव कर सकते हैं, मतलब यहाँ से अगर मैं घुमाऊंगी, ये वेस्ट साइड है और ये ईस्ट साइड है, तो अगर मैं यहाँ से मूव करूंगी तो ऐसे घूम जाएगा, ठीक है, क्योंकि अर्थ भी ऐसे ही मूव करता है, सेम अर्थ भी ऐसे ही मूव करता है। मैंने बताया था आपको क्वेश्चन आ सकता है। देन हमें क्या याद रखना कि एक जो है मेजर डिफरेंस है। मेजर डिफरेंस क्या है? अर्थ में नीडल नहीं है, अर्थ में कोई नीडल नहीं है। और क्या है, ये अपने एक्सिस पे घूमती है जो कि एक इमेजिनरी लाइन है, जो एक्सिस पे मूव कर रही है अर्थ, वो उसकी एक इमेजिनरी लाइन है। ये समझा हमने। आगे चलें, अनदर इमेजिनरी लाइन। अब हम आते हैं वापस से इसमें कि अनदर इमेजिनरी लाइन है जो ऐसे डिवाइड कर रही है ना अर्थ को, ये ऐसे डिवाइड कर रही है ग्लोब को, तो ये क्या कहलाती है? इस इमेजिनरी लाइन को हम इक्वेटर कहते हैं। इक्वेटर कहते हैं। इक्वेटर कैसे डिवाइड करता है पार्ट पार्ट्स में, इक्वल हाफ्स में। मतलब आप ये नहीं देखेंगे कुछ पार्शियलिटी हो रही है, ये भी इतना रहेगा, ये भी इतना रहेगा। इस पार्ट को हम क्या बोलेंगे, ऊपर पार्ट ऊपर वाले पार्ट को हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर बोलेंगे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर बोलेंगे, और इसको सदर्न हेमिस्फीयर बोलेंगे जो साउथ में, ठीक है, जो क्या है हमारे साउथ में। और ये कैसे डिवाइडेड है, बिल्कुल ही इक्वल पार्ट में डिवाइडेड है, है कि नहीं है, है ना, बिल्कुल ठीक है। फटाक से समझते हैं। अभी जो पैरेलल में लाइन है जो दिख रही है हमारी, ये जो ऐसे में दिख रही है हमारे क्या है, ये हमारे Latitudes है, ये हमारे Latitudes हैं कि नहीं है, दिख रहे हैं, ये Latitudes ऐसे जा रहे हैं, तो ये हमारे Latitudes है। और डिग्रीज में हम इन्हें मेजर कर सकते हैं। दिख रहे हैं आपको 40 डिग्री नॉर्थ, 20 डिग्री नॉर्थ, ये हम देख रहे थे ना कैसे जो नॉर्थ हम डिनोट कर रहे हैं कि ऊपर का जो साइड है उन्हें नॉर्थ में हम बताएंगे और नीचे का हम बोलेंगे 20 डिग्री साउथ, 40 डिग्री साउथ। आया समझ में? तो यही हमने हमने सब पढ़ा था। और इक्वेटर को कैसे लेके चलते हैं, इक्वेटर को हम जीरो साइज में लेके चलते हैं। मतलब ये समझ लीजिए यहाँ पे सब जीरो है, यहाँ पे सब जीरो है, डिग्रीज यहाँ से बढ़ती है, डिग्रीज यहाँ से बढ़ती है। जैसे हमने देखा यहाँ पे हम 30 डिग्री नॉर्थ को डिनोट करेंगे, 45 डिग्री नॉर्थ, 60 डिग्री नॉर्थ। अभी अगर 15 डिग्री ये वाला है तो इसको बोलेंगे 15 degree south, 30 degree south, 45 degree south. आया समझ में? आ गया ना? और हमने क्या पढ़ा था इंपॉर्टेंट चीज ये पढ़ा था कि जैसे ही हम इक्वेटर, मतलब ये दूर दूर जाता जाएगा ना, ये इक्वेटर की लाइन ये दिख रही है पूरी रेड, अब इससे जैसे हम दूर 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 जाते जाएंगे, मूव करेंगे अवे, तो ये सारे लैटिट्यूड छोटे छोटे हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे। हो रहे हैं, पहले लंबी सी लाइन है, फिर ये छोटी, फिर उससे छोटी। तो ये सब था इक्वेटर के, मतलब हमारे ग्लोब के बारे में। हमने Latitudes Longitudes मेजरली अगर हम जाने तो हमने Latitudes को ज़्यादा अच्छे से अभी समझा, आगे अभी हम और अच्छे से पढ़ेंगे। I hope आपको बहुत अच्छे से Latitudes और इक्वेटर के बारे में पता चल गया होगा। तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, नहीं समझ में आया, थोड़ा बहुत भी कहीं लैक कर रहा है, दोबारा आइए, दो तीन बार देखेंगे, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक बार बुक को रीड कीजिए तो पूरा मतलब आपके माइंड में हर चीज़ छप जाएगी। इसी के साथ ये Video एंड होती है। अगर आप और भी Video के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, एप्लीकेशन पे देख सकते हैं, वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और E-बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये कुछ हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज आपको बड़ी ही अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और क्या नहीं भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.